jimikand के kofte बनाने के लिए ना हमने इन्हें फ्राई नहीं करना। jimikand को ऐसे मैंने पीसेस में कट करके अच्छे से वॉश करके इसे मैंने बॉईल कर लिया था, जब तक ये अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए, क्योंकि हमने इसको फिर मैश करना है। इतना हम इसे बॉईल करेंगे कि अच्छी तरह से ये मैश हो जाए। अब हम इन्हें ना मैश कर लेंगे ऐसे ही ना, कुंडी सो कुंडी में डाल के ना ऐसे सोटे के साथ हम इसे अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। ये देखिए हमारा मसा ये jimikand है, हमने अच्छी तरह से कूट लिया है। अब इसमें हम ये जो है ना अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची हमने ये ऐसे की थी, ग्राइंड की थी, इसे डाल देंगे। इससे कोफ्तों का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और इसके साथ ही हम स्पाइसेस डाल देंगे, हल्दी ऐड कर देंगे, रेड चिली पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। और बाइंडिंग के लिए हम इसमें बेसन डालेंगे। ये देखिए बेसन डाल देंगे और मिक्स कर देंगे। तकरीबन एक कटोरी से थोड़ा सा कम ही डाला हमने बेसन, और अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे हम। दूसरी तरफ हमने कढ़ाई रख दी है, इसे अच्छे से हीटअप कर लिया है और इसमें हम सरसों का तेल डाल देंगे। ये देखिए सरसों का तेल खुला सा डाल देंगे। हमने kofte तलने हैं, उसके बाद हम तड़का भी लगाएंगे करी के लिए। अच्छे से हीटअप होने देंगे इसे। अब हम इस डो के kofte बना लेंगे। देखिए ऐसे हमने बनाने हैं, ऐसे ना लंबे लंबे आकार में, जैसे आपको पसंद हो आप वैसे बना सकते हैं। मैं ऐसे बना रही हूँ, ये देखिए। इसी तरह के बाकी भी बना लेंगे हम। बहुत इजी है बनाने। सभी kofte ऐसे हम रेडी कर लेंगे, ऐसे करते करते। ये देखिए सभी kofte हमने बना लिए हैं ऐसे आकार में। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे क्योंकि हमारा ऑयल भी हीटअप हो चुका है अच्छे से। आप देख सकते हैं ऑयल हीटअप हो चुका है। अब हम kofte इसमें डाल देंगे।
फ्लेम को ना हमने ज़्यादा हाई पे नहीं रखा, हमने स्लो पे ही रखा है। अब हम केयरफुली इन्हें हिलाएंगे। फ्लेम को ना हमने मीडियम पे रखना है, नहीं तो हमारे जो कोफ्ते हैं ना अंदर से कच्चे रह जाएंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आया है हमारे कोफ्तों के ऊपर, कितने क्रिस्पी और गोल्डन से हो चुके हैं। ये फ्लेम ना हमने मीडियम पे रखी है, इसलिए ना इसको थोड़ी देर और कुक करेंगे ताकि अंदर से अच्छी तरह से ये पक जाए। फ्लेम को हाई पे नहीं करना, इस बात का ध्यान रखना है। जब भी कोफ्ते बनाने हैं फ्लेम को आपने स्लो टू मीडियम पे रखना है। कोफ्ते हमारे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, चलिए इन्हें निकाल लेते हैं। देखिए कितने अच्छे बने हैं। ये देखिए कितने ज़बरदस्त हमारे कोफ्ते बनके रेडी हो चुके हैं। ये हो चुके हैं, इन्हें हम निकाल लेंगे। इन्हें आप एज ए स्नैक्स भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं चाय के साथ। ये देखिए सारे कोफ्ते हमने अच्छे से फ्राई कर लिए हैं। अब हम आगे की Cooking स्टार्ट करते हैं। तड़का लगाएंगे ग्रेवी के लिए। ऑयल मेरा हीटअप हो चुका है, अब मैं खड़े मसाले डाल दूंगी और सूखी लाल मिर्चें हैं वो डाल दूंगी। और इसके साथ ही अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। आप देख सकते हैं कि लहसुन और अदरक अच्छे से कुक हो चुका है। अब हम इसमें प्याज डाल देंगे और मिक्स कर देंगे।
तड़के को ना हमने अच्छी तरह से पकाना है। अब हम इसमें ना टमाटो की जो हमने पेस्ट बनाई है, टमाटोज़ को ग्राइंड करके वो डाल देंगे। और हम अब हम इसमें हरे मटर ऐड कर देंगे। तड़के को अच्छी तरह से कुक होने देंगे। अब हम ना इसमें स्पाइसेस ऐड कर देंगे क्योंकि हमारा तड़का है जो बहुत अच्छी तरह से भून चुका है। अब हम इसमें सबसे पहले हल्दी डालेंगे, रेड चिली पाउडर, नमक, ये मैंने वन वन टीस्पून लिया है, और नमक स्वाद अनुसार, और मिक्स कर देंगे। इसके साथ ही हम इसमें कसूरी मेथी भी ऐड करेंगे। अब हम इसमें कसूरी मेथी डालेंगे। इसे चार पाँच मिनट के लिए ऐसे ही भूनने देंगे। मसाले हमारे अच्छी तरह से पक चुके हैं। अब हम जितनी हमने ग्रेवी रखनी है ना उतना पानी डाल देंगे। ये आप पे डिपेंड करता है आपने कैसे कितनी रखनी है। आ, अगर आप थिक रखना चाहते हैं तो कम डाल सकते हैं। मैंने इतनी रखी है। और मिक्स कर देंगे अच्छे से और ढक के इसे अच्छे से बॉयल आने तक कुक करेंगे। अब हम चेक कर लेते हैं, अच्छे से बॉयल आ चुका है। अब हम जो हमने kofte बनाए थे ना वो इसमें छोड़ देंगे।
ताकि जो ये ग्रेवी है इसका टेस्ट अंदर तक कोफ्तों में भी चला जाए। और इसे ऐसे ही ढक देंगे हम और दो तीन मिनट के लिए ऐसे ही कुक करेंगे। एक दो मिनट हो चुके हैं, अब कोफ्तों को हम मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें गरम मसाला डाल देंगे और मिक्स कर देंगे। हमारे कोफ्ते बिल्कुल रेडी हैं। अब हम इसमें क्रीम डालेंगे और धनिया डाल देंगे। चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं।
देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त हमारे कोफ्ते बनके रेडी हुए हैं। बहुत ही टेस्टी बनते हैं और अगर चूल्हे पे बनाएंगे तो और भी टेस्टी बनेंगे। jimikand ऐसे तो आपने बनाया होगा, लेकिन ऐसे कोफ्ते बना के देखिएगा, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। अब अब हम इन्हें सर्व कर लेते हैं।
ये लीजिए, हमारे jimikand के kofte बिल्कुल रेडी हैं। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ये रेसिपी आपको कैसी लगी बताना मत भूलिएगा। और इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching this video.